नमस्कार दोस्तों, eminent Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम युधिष्ठिर सिंह राठौड़ है और मैं लेके आ गया हूं एक नया लेक्चर जिसमें आज हम एक नई डायनेस्टी को शुरू करेंगे और ये डायनेस्टी है Mauryan dynasty. तो Mauryan dynasty के बारे में हम कंप्लीट करके इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। यदि आप मुझसे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे लेक्चर की कंप्लीट पीडीएफ आप मेरे इस टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं लेक्चर को। लेक्चर की शुरुआत में हम देख लेते हैं कि अभी तक हमने इस एंशिएंट सीरीज में क्या क्या है, अब आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं, उन सभी को एक बार देख लेते हैं। तो जब मैंने ये एंशिएंट शुरू की थी तो मैंने सिंधु घाटी सभ्यता से ये एंशिएंट की सीरीज शुरू की थी, जिसका जो टाइम पीरियड था वो था छब्बीस सौ से उन्नीस सौ बीसी के आसपास। उसके बाद में हमने वैदिक सभ्यता को डिस्कस किया था। वैदिक सभ्यता में हमने दो टाइम पीरियड को डिस्कस किया था, उसमें से एक था ऋग्वैदिक काल और दूसरा था उत्तर वैदिक काल। फिर हमने महाजनपद काल का जो टाइम पीरियड था उसको डिस्कस किया था। उसमें बहुत सारी घटनाएं एक साथ घटी थी, जैसा कि सोलह महान जनपदों का उस समय उदय हुआ था। उसके अलावा जो उन सोलह जनपद है उनमें से एक जनपद मगध का उत्थान हुआ था। उसके बाद में हमने धार्मिक क्रांति, उसमें बौद्धिज्म, जैनिज्म, इसके अलावा भागवत, शैव आदि धर्मों को हमने इसमें डिस्कस किया था। उसके बाद में जो विदेशी आक्रमण हुए थे, इन ईरानी, यूनानी जो आक्रमण हुए थे, सिकंदर का जो आक्रमण हुआ था वो भी हमने इसमें देख लिया है। अब आगे जो मैं टाइम पीरियड स्टार्ट करने जा रहा हूँ वो है मौर्य काल। मौर्य काल का जो टाइम पीरियड है वो लगभग तीन सौ तेईस से एक सौ पिचासी बीसी के आसपास रहा है। इस लेक्चर सीरीज में हम चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और महान अशोक सम्राट के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब हम जान लेते हैं कि जो मौर्य वंश है, मौर्य का जो इतिहास है, उनके बारे में हमें स्रोत कहाँ से मिलते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि मौर्य डायनेस्टी इतनी महान डायनेस्टी रही थी। तो इसके लिए हमें क्या है, दो सोर्सेज हमें अवेलेबल होते हैं। एक है आर्कियोलॉजिकल सोर्स, जिसको हम पुरातात्विक सोर्स कहते हैं, और दूसरा है साहित्यिक सोर्स, उसको हम लिटरेरी स्रोत कहते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं साहित्यिक स्रोत की। तो साहित्यिक स्रोत जो है वो हमें दो प्रकार के साहित्यिक स्रोत प्राप्त होते हैं, एक देसी साहित्य और दूसरा है विदेशी साहित्य।
देसी साहित्य में हमें कौन कौन सी बुकें अवेलेबल होती है? उन देसी साहित्य में सबसे पहले जो बात करते हैं, उस समय की जो डायनेस्टी है उसको रूल में लाने का जो श्रेय है वो कौटिल्य को दिया जाता है। कौटिल्य चाणक्य है, उन्होंने क्या है उस समय की जो नंद डायनेस्टी है उसको उखाड़ फेंका था और Mauryan dynasty को वहाँ पे इस्टेब्लिश किया था। तो उनकी जो पुस्तक है अर्थशास्त्र, उससे हमें बहुत सारी जानकारी इस Mauryan dynasty के बारे में मिलती है। उसके अलावा एक और पुस्तक है जिसका नाम है मुद्रा राक्षस, उसके जो राइटर है उनका नाम है विशाख दत्त, उससे भी हमें इस वंश की जानकारी मिलती है। पुराणों में हमें विष्णु पुराण से Mauryan dynasty के बारे में बहुत सारा डिटेल में डिस्कस हमें उसमें अवेलेबल होता है। इसके अलावा कुछ एक संस्कृत साहित्य भी है जो ग्रंथ है, उससे भी हमें मौर्य वंश के बारे में जानकारी मिलती है। जैसे कि पाणिनि के जो पुस्तक है उसका नाम है अष्टाध्यायी, पतंजलि की पुस्तक महाभाष्य, सोमदेव की पुस्तक कथा सरित सागर और क्षेमेंद्र की जो पुस्तक है व्रत कथा मंजरी, उनसे भी हमें मौर्य डायनेस्टी के बारे में पता चलता है। इसके अलावा उस समय जो है वो बौद्धिज्म काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो गया था और बौद्धिज्म में बहुत सारा साहित्य लिखा गया था और उसी साहित्य से क्या है हमें उस Mauryan dynasty के बारे में पता चलता है। जैसे कि दीपवंश, महावंश, दिव्यावदान, अशोकावदान, मंजूश्री कल्प और मिलिंद पन्नों से भी हमें क्या है उस समय की Mauryan dynasty के बारे में, क्योंकि जो बौद्धिज्म है, बौद्धिज्म के लिए उस समय के जो शासक थे, शासकों ने क्या है प्रचार प्रसार के लिए काफ़ी प्रयास किए थे, उससे भी क्या है हमें बौद्धिज्म से भी हमें इससे बहुत ज़्यादा डिटेल Mauryan dynasty के बारे में मिलती है। अब बात करते हैं जैन साहित्य की, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ने जो इनिशियल टाइम पीरियड में जैनों को बहुत ज़्यादा सहयोग किया था, इसलिए जैन साहित्य भी हमें Mauryan dynasty के बारे में बताते हैं। उनमें से एक है परिशिष्ट पर्व, दूसरा है कल्पसूत्र और तीसरा है भद्रबाहु चरित्र। इन सब से क्या है हमें Mauryan dynasty के बारे में पता चलता है। अब बात करते हैं विदेशी साहित्य। विदेशी साहित्य में क्या है कि जब Mauryan dynasty हुई थी तो उस समय बहुत सारे विदेशी जो यात्री थे उन्होंने यहाँ पे यात्रा की, तो वो अपने ट्रेवल लॉग में यहाँ की जो कंडीशन है, यहाँ की जो राजनीतिक स्थिति है, उसके बारे में हमें एक एक करके बताते हैं। अब अब सबसे पहले बात करते हैं यूनानी या रोमन जो यात्री यहाँ आए थे उनके यात्रा वृत्तांत। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेगस्थनीज की। मेगस्थनीज जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में यहाँ आया था। तो चंद्र मेगस्थनीज की जो पुस्तक है इंडिका, उसमें वो कंप्लीट चंद्रगुप्त मौर्य के शासन को व्यवस्था, शासन व्यवस्था को बताता है। इसके अलावा डायोनिसस, स्ट्रेबो, डायोडोरस और एरियन जो है ये सब यूनानी यात्री है जो इसके बारे में डिटेल में हमें बताते हैं। इसके अलावा चीनी यात्री भी यहाँ आए थे और वो अपने यात्रा वृत्तांत में इस समय की डायनेस्टी के बारे में डिस्कस करते हैं। जैसे कि फायान और हेनसांग यहाँ आए थे और ये दोनों जो है उस समय की कंप्लीट जो मौर्यन डायनेस्टी है उसके बारे में हमें डिस्कस या बताते हैं। अब बात करते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्स की। आर्कियोलॉजिकल सोर्स में हमें वहां से क्या-क्या अवशेष हमें मिले हैं उन सभी से क्या है हमें उनके बारे में डिटेल में पता चलता है। जैसे कि उस समय के जो अभिलेख है, अशोक के समय बहुत सारे अभिलेख थे, उन अभिलेख अभिलेखों से भी हमें क्या है मौर्यन डायनेस्टी के बारे में पता चलता है। अब अभिलेखों में कौन-कौन से अभिलेख थे, तो सबसे पहला स्तंभाभिलेख, दूसरा शिलालेख और तीसरा है गुहा अभिलेख। गुहा अभिलेख तीन थे जो अशोक के समय के थे, सुदामा, विश्वझोपड़ी और कर्ण चौपड़। इसके अलावा जो आहत सिक्के हैं उससे भी हमें मौर्यन डायनेस्टी के बारे में जानकारी मिलती है। और उत्तरी ओबदार वाले जो काले मृदभांड है उससे भी हमें क्या है मौर्यन डायनेस्टी के बारे में पता चलता है। ये इसी टाइम पीरियड के मृदभांड है। तो ये जो कंप्लीट टॉपिक है इससे कई बार मेंस में और इवन प्रीलिम्स में भी कई बार इससे क्वेश्चन सीधे सीधे पूछे जाते हैं कि निम्न में से कौन सा स्रोत है जिससे हमें मौर्यन डायनेस्टी के बारे में पता चलता है, या फिर मेंस में सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मौर्यन डायनेस्टी के बारे में जो साहित्यिक स्रोत हैं उनके बारे में डिटेल में एनालाइज करो या उसके बारे में वर्णन करो, तो आप इससे कर सकते हैं। अब चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहले ये मैप देख लेते हैं, क्योंकि मौर्यन डायनेस्टी को महान कहा जाता था और मौर्यन डायनेस्टी को महान क्यों कहा जाता था, तो इसका सीधा सा कारण आप इस मैप में भी देख सकते हैं कि अगर साउथ में अगर चोल डायनेस्टी का थोड़ा सा पार्ट छोड़ दे तो उसके अलावा लगभग लगभग पूरा इंडिया जो था उस पर मौर्यों ने राज किया था। इसलिए इस मौर्यन डायनेस्टी को महान डायनेस्टी कहा जाता है। यदि आप देखना चाहोगे तो इस साइड देखिए कि अफगानिस्तान से भी आगे तक की जो सीमा थी वो उस समय के मौर्यन डायनेस्टी डायनेस्टी की सीमा थी, जो जिसके लिए मुगल सम्राट जो थे वो भी काफ़ी प्रयास करते रहे, लेकिन वहाँ तक जो है वो अपनी डायनेस्टी नहीं पहुँचा सके थे। उसके बाद में कालांतर में जब ब्रिटिश रूल यहाँ पर आया था तो ब्रिटिश रूल भी काफ़ी यहाँ से प्रयास रहे थे कि अपनी जो डायनेस्टी है वो या अपना जो साम्राज्य क्षेत्र विस्तार है वो आगे तक हो, अफगानिस्तान की तरफ और आगे बढ़े, लेकिन वो भी इसमें सफल नहीं हुए थे। लेकिन जब मौर्यन डायनेस्टी आई थी तब वो वहाँ तक कंप्लीट अपना जो क्षेत्र अधिकार कर लिया था।
अब बात करते हैं जो Mauryan dynasty है वो आ, कैसे उत्पन्न हुई, कैसे स्टेब्लिश हुई, उसके बारे में हम एक एक करके देखते हैं। जब यहाँ पर 16 महाजनपदों में से जब मगध का उत्थान हो रहा था तो मगध का उत्थान के समय बहुत सारी डायनेस्टी यहाँ पे आई, इनिशियल डायनेस्टी आई, जैसे कि हर्यक वंश आया, हर्यक वंश के बाद में शिशुनाग वंश आया, उसके बाद में जो वंश आया वो आया नंद वंश आया। तो ऐसे करके वो डायनेस्टी चलती रही। और नंद जो लास्ट में आते हुए जो नंद डायनेस्टी थी वो बाप काफ़ी क्रूड डायनेस्टी थी। उसके जो शासक हुए थे जैसे महापद्मनंद हुआ था तो वो तो क्षेत्र विस्तार में बहुत ज़्यादा बिलीव करता था, तो उनका तो इतना प्रभाव नहीं पड़ा। लेकिन उसके बाद में जो घनानंद हुआ था, और घनानंद बहुत ही क्रूर शासक था, इसलिए क्या है वहाँ की जनता काफ़ी परेशान हो गई थी और उस समय जो तख्ता पलट करके ये जो मौर्य डायनेस्टी आई थी। अब बात करते हैं जो मौर्य वंश है वो उनकी जाति क्या थी, क्योंकि उनकी जाति के संदर्भ में बहुत सारे कयास लगाए जाते हैं। कोई कहता है कि वो शूद्र जाति के रहे होंगे, कोई कहता है कि नहीं वो तो क्षत्रिय रहे होंगे, लेकिन कुछ व्यक्ति कहते हैं कि नहीं वो तो साधारण परिवार से थे। तो ऐसे करके उनकी जो डायनेस्टी है या फिर उनका जो वंश है उसके बारे में बहुत सारे कयास लगाए जाते हैं कि वो इस जाति के होंगे या उस जाति के होंगे। तो इसके बारे में हमें बहुत सारे साहित्य भी मिलते हैं, जैसा कि जो ब्राह्मण साहित्य है वो इनको शूद्र बताता है। इसके अलावा जो जैन और बौद्ध साहित्य है वो इनको क्षत्रिय बताता है। मुद्रा राक्षस की जो मुद्रा राक्षस जो पुस्तक है विशाखदत्त की, उसमें उसको वृषल वंश या फिर निम्न वर्गीय इसको इनको बताया है। इसके अलावा जो रोमिला थापर है उन्होंने इनको वैश्य बताया है। लेकिन इन सभी मतों में सर्वाधिक मान्य जो मत है वो क्षत्रिय होना माना जाता है, क्योंकि उस समय के जो किंग मेकर थे Mauryan dynasty को अगर लाइमलाइट में लाने वाले जो व्यक्ति थे वो थे चाणक्य। और चाणक्य जो है वो राजत्व में बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे। क्यों? क्योंकि चाणक्य जैसा कट्टर ब्राह्मण जो वर्ण व्यवस्था का समर्थक था वो किसी निम्न कुल के व्यक्ति को तो गद्दी पर बिठाने से रहा। तो उस समय क्या है कि अगर चाणक्य ने उनको लाया है तो संभव ही है वो उच्च कुल या क्षत्रिय कुल से ही रहा है। इसके अलावा उन्होंने अर्थशास्त्र में भी स्पष्ट किया था कि राजत्व के लिए उच्च कुल में उत्पन्न क्षत्रिय ही योग्य हैं। तो इससे साफ-साफ पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो संभव ही क्षत्रिय वंश का होगा, इसलिए उनको सर्वाधिक जो मान्य मत है वो क्षत्रिय इनको माना गया है। अब चलते हैं इनके रूलर की तरफ। इनके जो प्रथम रूलर हुए थे वो हुए थे चंद्रगुप्त मौर्य। उनका जो टाइम पीरियड था वो 322 से तीन सौ अंठानवे बीसी के आसपास रहा था।
अब जो चंद्रगुप्त मौर्य है, आकस्मिक कैसे एक जो महान नंद डायनेस्टी थी उनको खत्म करके कैसे राजा बने, उन सब के पीछे एक ही व्यक्ति थे जिनका नाम था चाणक्य। चाणक्य जो थे उस समय जो तक्षशिला है, तक्षशिला के बहुत ही प्रख्यात विद्वान थे और वहीं पर वो आचार्य थे, वहाँ पे शिक्षा का कार्य वो करते थे, शिक्षा देते थे। अब जब इतने महान गुरु हैं और उनके जो शिष्य हैं तो संभव है वो महान डायनेस्टी के तो राजा होने से ही अच्छे। तो उस समय जब तक्षशिला पर, जो तक्षशिला है वो अफगानिस्तान के आसपास पड़ता है, जैसे कि हमें पता है कि गंधार की जो राजधानी थी वो थी तक्षशिला, और तक्षशिला पर एक बहुत ही बड़ा विश्वविद्यालय था। जब यूनानी आक्रमण हो रहे थे तो उत्तर पश्चिम की जो सीमा है वहाँ पर बहुत ज़्यादा यूनानी आक्रमण होते थे और सबसे ज़्यादा जो नुकसान है वो उस समय कंबोज, गांधार और मद्र देश पर पड़ता था। तो चाणक्य जो थे वो नंद के पास आए और उनको उनकी स्थिति के बारे में बताया कि हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है वहाँ पे, तो आप उसके लिए कुछ कुछ करो। चाणक्य जो थे वो उस समय घनानंद के जो थे वो दान विभाग के प्रमुख, लेकिन घनानंद जो है वो इनसे काफ़ी ज़्यादा क्रोधित हो गए और उनको अपमानित करके अपने दरबार में से निकाल दिया। जब अपमानित होकर चाणक्य वापस जा रहे थे तो उन्हें चंद्रगुप्त मौर्य नजर आए, क्योंकि जो चंद्रगुप्त मौर्य है वो उस समय एक खेल खेल रहे थे और उस खेल का नाम था राजकिल्लम खेल, और उसी खेल के दौरान उनकी नज़र उन पर पड़ी और उनका जो उस खेल में प्रशासन था वो देखकर चाणक्य जो है वो काफ़ी आश्चर्यचकित रह गए। उन्होंने कहा है कि मेरे जो प्रतिज्ञा है, क्योंकि वो उस समय जो है वो घनानंद को कह के आ गया था कि मैं जो है इस नंद डायनेस्टी को उखाड़ फेंकूंगा और यहाँ पे मैं तख्ता पलट करके रहूंगा। तो जब इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को देखा तो इनको लगा कि मेरे कार्य के लिए ये सही व्यक्ति है, इसलिए उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को सौ कार्षापण देकर खरीद लिया, हजार कार्षापण देकर खरीद लिया। जब यहाँ से उनको खरीदा, फिर उनको लेके गए तक्षशिला अपने साथ में और आठ वर्षों तक कठोर शिक्षा उनको दी गई, बहुत सारी अच्छी ट्रेनिंग दी गई, मिलिट्री ट्रेनिंग दी गई, उनके बाद में उनको राजनीतिक ट्रेनिंग दी गई, उनको साहित्यिक ट्रेनिंग दी गई, जितनी प्रकार की ट्रेनिंग होती थी उनको दी गई और ये सारी ट्रेनिंग उनकी तक्षशिला में चलती रही और उसके बाद में वो कंप्लीट तैयार हो गए।
नंद डायनेस्टी को जड़ से उखाड़ने के लिए। जब वो तैयार हुए तो सबसे पहले जब उन्होंने घनानंद पर अटैक किया तो वो पहली बार में सफल नहीं हो सके, क्योंकि इतनी विशाल सेना एक बार में तो कोई पराजित होवे नहीं कि दो व्यक्ति आए और फिर चले अपने नंद डायनेस्टी को उखाड़ देते हैं। ऐसा तो था नहीं, उनके पास में लाखों की सेना थी। तो सबसे पहले उन्होंने दिमाग लगाया कि ऐसे तो हम आज जीते कोई कल जीते, इसलिए जो उत्तर पश्चिम का जो क्षेत्र था वहां पर धीरे धीरे उन्होंने क्या है जन विद्रोह को, जन जहाँ के आम आम सामान्य जो लोग थे उनको भड़काना शुरू किया और उनको भड़काते भड़काते जो यूनानी यहाँ पे जो शासन था वो यूनानी शासन था, उनके खिलाफ उनको भड़काने का काम शुरू किया और भड़काते भड़काते आखिर में उन्होंने क्या है पंजाब पर अधिकार कर दिया। पंजाब वाला क्षेत्र अपने अधिकार में लेकर उन्होंने फिर अटैक किया नंद डायनेस्टी पर और नंद डायनेस्टी पर हटा आक्रमण करके उन्होंने नंद को हराया और नंद को हराकर उनकी हत्या कर दी। हत्या करने के बाद में वहां पर क्या है उन्होंने शासन शुरू कर दिया। यूनानी इतिहासकार ने इसे सेंड्रोकॉट्स या एंड्रोकॉट्स के रूप में उल्लेखित किया है कि जो सेंड्रोकॉट्स है वो ही क्या है चंद्रगुप्त मौर्य है। विलियम जोन्स ने बताया कि चंद्रगुप्त मौर्य ही क्या है सेंड्रोकॉट्स हैं। 305 बीसी में सिकंदर के जो सेनापति है सेल्यूकस निकेटर, उनके साथ विवाद हुआ। एक्चुअल में हुआ क्या था कि जब आ, सिकंदर की मृत्यु हो गई थी, सिकंदर की मृत्यु होने के बाद में जहाँ बेबीलोनिया में क्या हुआ कि बहुत सारा राजनीतिक संघर्ष शुरू हो गया था और जितने भी उनके सेनापति थे उनके बीच में आपसी संघर्ष शुरू हो गया था और उन्हीं आपसी संघर्ष में से एक जो व्यक्ति है वो विजय होता है और उसका नाम था सेल्यूकस निकेटर। जब सेल्यूकस निकेटर वहां पर कंप्लीट सभी को हराकर वहां का राजा बन जाता है तो उनके दिमाग में एक विचार आता है कि जो कंप्लीट जो डायनेस्टी थी, सिकंदर की जो डायनेस्टी थी, सिकंदर ने जिन जिन क्षेत्रों पर अधिकार किया था वापिस उन क्षेत्रों पर अधिकार करने का था। तो वो वापिस इंडिया की तरफ लौटा और उन क्षेत्रों पर अधिकार करने के लिए उसने प्रयास किए। लेकिन उस समय की स्थिति और इस समय की स्थिति में काफ़ी चेंजेस था, क्योंकि जब सिकंदर ने यहाँ पर अटैक किया था तो यहाँ पे बहुत सारे छोटे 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 राज्य थे, लेकिन अब जो है उनको सामना करना पड़ा एक महान मौर्य साम्राज्य का, क्योंकि उस समय जो मौन मौर्य साम्राज्य है वो काफ़ी बड़ा हो गया था। और जब सेल्यूकस निकेटर ने यहाँ पर आया और युद्ध किया तो उसको कंडीशन लग गई कि अब इस युद्ध में हम जीत नहीं पाएंगे। स्ट्रेबो और एपियानायस विवाद और इस संधि की जानकारी हमें देते हैं कि उसके बाद में जो विवाद हुआ था, स्ट्रेबो और एपिनाइस जो है दो व्यक्ति है, इन्होंने इस विवाद और इसके बाद में जो संधि हुई उनकी जानकारी हमें ये देते हैं। फिर निकेटर, निकेटर ने क्या किया कि एरिया, अराकोशिया, जेड्रोसिया, पेरोपस्नाई क्षेत्र आदि चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिए। उस समय जो एरिया जो था वो हेरात वाला जो रीजन था, अराकोशिया जो था वो कंधार वाला रीजन था, और जेड्रोसिया जो रीजन था वो पाकिस्तान में बलूचिस्तान वाला रीजन था, और पेरिपसनाई जो था वो काबुल वाला रीजन था। ये सारे रीजन जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य को सौंप दिए। इससे क्या हुआ कि जो चंद्रगुप्त मौर्य की जो शासन की जो सीमा थी वो अफगानिस्तान और ईरान तक भी उसकी सीमा जो है बढ़ गई थी। अब और इसके अलावा इसने क्या है, अपनी बेटी थी हेलेना, हेलेना का जो विवाह है वो चंद्रगुप्त मौर्य के साथ करवाया, और अपना जो दूत था मेगस्थनीज उसको चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। जो मेगस्थनीज था उसकी पुस्तक का नाम था इंडिका, एरियन की पुस्तक का नाम भी इंडिका था। इसके अलावा जो प्लिनी है उनकी पुस्तक का नाम था नेचुरल हिस्टोरिका या नेचुरल हिस्ट्री, इसके बारे में। और टॉलमी की जो पुस्तक थी उसका नाम था ज्योग्राफी, और एक अज्ञात लेखक है, उनके लेखक का हमें अभी तक पता नहीं चला है, उनकी जो पुस्तक थी उनका नाम था Periplus of the Erythraean Sea. इसमें भारतीय बंदरगाहों बंदरगाहों की जानकारी हमें आ, मिलती है। जब निकेटर ने अपनी पुत्री की शादी हेलेना से कर दी थी तो उसके बाद में चंद्रगुप्त मौर्य ने निकेटर को 500 हाथी उपहार में दिए और यहाँ से उनको रवाना कर दिया। फिर जो अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो जैन धर्म को धारण कर लेते हैं। उसके बाद में वो चले जाते हैं साउथ की तरफ। साउथ में एक जगह है श्रवणबेलागोला, कर्नाटक में एक स्थान है, जहाँ पर दो सौ अंठानवे बीसी में जब आ, हम बौद्ध जैन धर्म पढ़ रहे थे तब हम देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में एक भयंकर अकाल पड़ा था और भद्रबाहु के साथ चंद्रगुप्त मौर्य भी साउथ में चले जाते हैं और वहाँ पर जाके चंद्रगुप्त मौर्य क्या है वहाँ पे संथारा या संलेखना ले लेते हैं, अर्थात वो जब है अंत में समय में आकर वो खाना पानी सब छोड़ देते हैं और अपने प्राण को त्याग कर देते हैं। तो ऐसे करके वो चंद्रगुप्त मौर्य जो एक महान शासक हुआ था उसका अंत हो जाता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट रूलर की तरफ। नेक्स्ट जो रूलर था वो था बिंदुसार। बिंदुसार का जो टाइम पीरियड था वो लगभग दो सौ अंठानवे से दो सौ तिहत्तर बीसी के आसपास रहा था। यूनानी इतिहासकार इसे अमित्रोचेडस या अमित्रघात कहते थे, अर्थात शत्रुओं का संहारक इसमें यूनानी इतिहासकारों ने इनको बताया।
साहित्य में इसे मद्रसार कहा गया है। इसके अलावा जो दिव्यावदान है उसमें इसको मूर्धन्य विकसित क्षत्रिय कहा गया है। तिब्बत के जो इतिहासकार है लामा तारानाथ, उन्होंने इसको एक महान शासक बताया है। तारानाथ के अनुसार इसने जो है वो दक्षिण भारत के अभियान किया था और दक्षिण भारत को इन्होंने विजित किया था। ये जो थे वो आजीविक संप्रदाय के अनुयायी थे। इनके जो समय तक्षशिला में दो विद्रोह हुए थे, एक का विद, एक विद्रोह का दमन किया था अशोक ने और दूसरे का दमन का दूसरे विद्रोह का जो दमन किया था वो किया था सुशीम ने। सुशीम जो था वो अशोक का ही भाई था। ऐसे करके इन दोनों ने मिलकर अलग अलग दमन किए थे। इसके अलावा जो नेपाल का विद्रोह हुआ था उसका दमन भी अशोक ने ही किया था। यूनानी इतिहासकार एथीनियस के अनुसार इसने यूनान के शासक से मीठी शराब, सूखे मेवे और दार्शनिक मंगवाए थे। जो उस समय का यूनानी इतिहास का एथीनियस जो था, आ, मतलब यूनान का जो शासक था, सीरिया का जो शासक था, उसका नाम था कोस। एंटियोकस ने क्या है, मीठी शराब और सूखे मेवे तो भेजे थे, लेकिन दार्शनिक भेजने से इनकार कर दिया था, क्योंकि भारत में तो बहुत सारे दार्शनिक है ही है, हर कोई फिलोसोफर होता ही है, तो इसलिए क्या है उन्होंने दार्शनिक भेजने से मना कर दिया था। इसके दरबार में यूनानी शासक डाइमेकस भी आया था। इसके दरबार में मिस्र के शासक फिलाडेल्फस का दूत डायोनिसस भी आया था। और ये है, इसके साथ ही ये जो है बिंदुसार के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। आगे वाले जो लेक्चर में हम महान शासक अशोक को देखेंगे। आशा करता हूँ इस लेक्चर से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for listening.